Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, हम बात करेंगे आज BARC 2023 stipendiary trainee admit card, इसके admit card कब तक आएंगे तो इस बारे में आज बता रहे हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा कि 22 जून जो है नोटिफिकेशन का फॉर्म भरने का लास्ट डेट था। तो इस 22 जून के हिसाब से दो दस से पंद्रह दिन जो है BARC इसका फॉर्म एक्सेप्ट करने के लिए टाइम लगाएगा। उसमें चेक किया जाएगा किसका फॉर्म एक्सेप्ट करना है और किसका रिजेक्ट करना है। तो उसके लिए मान लो थोड़े दस पंद्रह दिन ऊपर मान लो, तो मेरे हिसाब से तो जुलाई के मिड तक admit card आ जाना चाहिए, जुलाई के मिड तक, क्योंकि लिए आपका एग्ज़ाम अगस्त में एक्सपेक्ट है एक तरह से, तो जुलाई के मिड में आ जाना चाहिए या फिर जुलाई के एंड में आ जाएगा। तो मतलब जुलाई मान लो ओवरऑल कि आपका admit card जुलाई तक आ जाएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं रिजेक्ट लिस्ट की। तो admit card से पहले मैं आपको बता देता हूँ, रिजेक्टेड लिस्ट भी आपकी जुलाई में आएगी और admit card थोड़ा डिले भी हो सकता है, क्योंकि लिए पहले आती है रिजेक्टेड लिस्ट, बाद में आएगा admit card. तो रिजेक्टेड लिस्ट भी दो तरह से आती है, एक होता है screen in, screen out list, दो तरह की है। स्क्रीन इन लिस्ट में उन बच्चों का नाम होता है जिनके फॉर्म BARC ने एक्सेप्ट कर लिए हैं, और स्क्रीन आउट लिस्ट में उनका नाम होगा जिनके फॉर्म रिजेक्ट कर दिए गए हैं। तो अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि किस किस बच्चे के फॉर्म रिजेक्ट होंगे और किस किस का एक्सेप्ट होगा। उसके बाद आपको जब स्क्रीन इन लिस्ट आएगी उसमें पता लग जाएगा कि आपका नाम है या नहीं है, ठीक है। तो अब चलते हैं सीधा ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे, जहाँ पे आपको लिखा है कि किस किस के फॉर्म बच्चे का रिजेक्ट हो सकता है। तो देखो फ्रेंड्स, अब हम आ गए हैं इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन था BARC का, उसमें हम आ गए हैं। तो इसमें देखो 4.2 पॉइंट पे साफ लिखा हुआ है, candidates who have not acquired the mandatory education qualification as on the closing date for receipt of online application need not apply, no correspondence or clarification will be entered on this matter. तो इसमें ये लिखा हुआ है कि यदि आपका जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है जो हमने नोटिफिकेशन दिया है उससे फुलफिल नहीं करता है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। जैसे जो BARC का plant operator था उसमें जो है एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांग रखी थी पीसीएम, तो यदि किसी बच्चे पे पीसीएम नहीं था फिर भी उसने अप्लाई कर दिया तो उसका फॉर्म रिजेक्ट होगा। या फिर किसी बच्चे के उसमें लिखा था सिक्सटी परसेंट से मिनिमम होने चाहिए, मिनिमम सिक्सटी परसेंट ट्वेल्थ में होने चाहिए, तो यदि उसके सिक्सटी परसेंट से कम है फिर भी उसने अप्लाई कर दिया तो उसका फॉर्म भी रिजेक्ट होगा। तो ये इस कंडीशन से फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। अब बात कर लेते हैं और पॉइंट्स की। इसमें लिखा हुआ है candidate should read the instruction in the advertisement and online application carefully. तो ये तो वही है सब, एक तरह से ढंग से पढ़ना है, ठीक है। अब देखो 4.4 में पढ़ो, only one application should be submitted for one post, मतलब एक पोस्ट के लिए सिर्फ आप एक बार अप्लाई करें। अगर आप दो, एक या एक से ज़्यादा बार अप्लाई करते हैं एक ही पोस्ट के लिए तो आपको कैंसिलेशन हो सकता है, फॉर्म आपका कैंसिल हो सकता है, ये आपका हो सकता है, ठीक है। या फिर आपने जो है फ़ोटो ढंग से नहीं डाली है तब भी रिजेक्ट हो सकता है। फ़ोटो का तो बहुत कम रहता है, पर मेनली आपका ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन का इशू रहता है इसमें BARC में। तो ये दो तीन पॉइंट्स हैं, इस करके आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है।
तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं BARC plant operator के syllabus के बारे में। तो जहाँ तक मैंने इसका नोटिफिकेशन पढ़ा है, उसमें साफ नोटिफिकेशन में कहीं भी syllabus नहीं दिखा है। जैसे आप एसएससी वगैरह के फॉर्म भरे होंगे तो उसमें हर एक जो सेक्शंस आते हैं, जैसे मैथ्स आ रहा है, रीजनिंग आ रहा है, जीके आ रहा है, इंग्लिश आ रहा है, तो उन सब का syllabus देते हैं। इसमें सिर्फ ये लिखा है कि मैथ्स के बीस क्वेश्चन आएंगे, साइंस के बीस क्वेश्चन और जनरल अवेयरनेस के दस क्वेश्चन। देखो ये लिखा हुआ है। और तीन मार्क्स आपका प्लस के लिए जाएंगे करेक्ट के लिए, और माइनस वन नेगेटिव मार्किंग के लिए। तो इसमें syllabus तो कहीं से दिया हुआ नहीं है। प्रीलिमिनरी टेस्ट हो गया, ठीक है। और फिर ये लिखा हुआ है कि फोर्टी परसेंट से कम होंगे तो वो स्क्रीन आउट हो जाएंगे, क्योंकि ये प्री जो है क्वालिफाइंग है, ये आपको पता ही है। एडवांस टेस्ट में लिखा हुआ है कि भाई फिफ्टी एम सी क्यू है और दो घंटे का है, एडवांस टेस्ट आप दो घंटे का है, ठीक है। और तीन मार्क्स वही प्लस थ्री और माइनस वन। और skill tes के बारे में आ गया। लेकिन आपको कहीं भी syllabus ने नोटिफिकेशन में, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में syllabus आपका कहीं भी नहीं दिया गया है। how to apply आ गया, फिर नीचे देख लो पूरा कहीं भी नहीं है। एप्लीकेशन फ़ी, सेंटर एग्जामिनेशन, ठीक है, एडमिशन टू एग्जामिनेशन आ गया, डी वी आ गया, कहीं भी मतलब syllabus का जिक्र नहीं किया गया है। तो फिर भी मैं आपको syllabus एक तरह से एक आइडिया दे देता हूँ कि क्या आ सकता है। तो ये syllabus है। syllabus में क्या है, साइंस में आप लूसेंट से पढ़ सकते हैं, ठीक है। जो लूसेंट है ना, लूसेंट की बुक आती है जनरल साइंस की, वहाँ से पढ़ लीजिएगा साइंस। और मैथ्स के लिए आप एसएससी का कोई भी एग्ज़ाम होता है, चाहे C G L, C H S L, M T S, G D, आप उसके previous year लगा लीजिए। और जीके के लिए स्टैटिक और करंट अफेयर्स। स्टैटिक जीके का मतलब है, जैसे वो पूछ सकते हैं कि कौन सा डैम कहाँ पर है, रिवर्स हो गया, लेक्स हो गया, ठीक है, रिवर्स लेक डैम्स हो गया और टेम्पल्स हो गया। तो जैसे स्टैटिक जीके आता है ना, कोई आ गया मतलब आपका मोन्यूमेंट्स कहाँ पे है, फेमस मोन्यूमेंट्स किसने बनवाए थे, ये सब आपका पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये सब सारा syllabus हो गया आपका प्री के लिए, ठीक है। और एडवांस टेस्ट के लिए, एडवांस टेस्ट के लिए आपको पता है सिर्फ फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स ही आएगा। तो वो आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एन सी ई आर टी बुक से कवर अप कर सकते हैं। N C E R T is the best source, ठीक है। और कोई आपके भटकने की ज़रूरत नहीं है, एन सी ई आर टी सबसे बढ़िया है। या फिर आपको अगर नोट्स बनाए थे आपने इलेवन ट्वेल्थ में अपने, तो वहाँ से ही पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका syllabus एक्सपेक्टेड कि यहीं यहीं से आ सकता है। प्री का तो आपका यहीं से होएगा, ठीक है। और एडवांस के लिए आप eleven twelfth N C E R T best है। तो बस फ्रेंड्स इस वीडियो में आज इतना ही था। तो आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे admit card के बारे में और रिजेक्टेड लिस्ट के बारे में और आपका syllabus के बारे में। तो ठीक है, बस वीडियो किसी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तो तब तक के लिए bye bye and all the best.